पुलिस पब्लिक एशोशेशन हमिरपूर की एहम बैठक हमिरपूर में आयोजित की गई बैठक की अधिक्स्ता एसपी बलवीर सिंग ने की तो बैठक में सच्चो सदर संजीव गौतम पीपीएस अध्यक शेरमेश चंद भी मौजूद रहे बैठक में पीपीए की पर चर्चा की गई और आगामी दिनों के लिए रूप रेखा तयार की गई जानकरी देते हुए पीपीए प्रेस सचीफ जस्वीर कुमार ने बताया कि बैठक के दौरान नदौन सुजानपूर जाहू भोटा हमिरपूर के पीपीए सदस्तों ने पुलिस को फीडबैक दी और नशे के कारोबारियों की डिटेल सौंपी ताकि समय रहते हुए नशे के ब्यापारियों पर सिकन जाका सचा सके बैठक को संबोधित करते हुए एसपी बलवीर सिंग ने कहा कि पुलिस पब्लिक एसोस्योशन काफिस में से पुलिस के साथ कंदे से कंधा मिलाकर काम कर है उन्होंने कहा कि पीपीए पुलिस का अफिन अंग है और सेवा भापना से पुलिस के साथ हर वक्त खड़ी है जिसके लिए पीपीए सदस्ते बढ़ाई के पातर है एसपी ने कहा कि पीपीए की सदस्तें से पूरे जिला का क्रिमिनल नशे के वियापारियों का डाटा त के तहद पूरे जिला से ही क्राइम को जड़ से उखारने के लिए मदद मिलेगी वहीं और लोगों में सुरक्सा की जो भावना है वो बनी रहे यहां सच्चो संजीव कौतम ने कहा कि पीपी की कंदों पर एहम जिमिदारी है और पुलिस का डर जनता के मन से निकालना होगा उन्होंने कहा कि पुलिस और पबलिक के बीच में पड़े हुए गैप को खतम करने के लिए काम करने की जरूरत है ताकि पबलिक के साथ पुलिस के शाहरत्य पूरण संबंद बन सके उन्होंने कहा कि पहले खुद PPA सदस्तियों को नियमों का पालन करना होगा तब ही दूसरों को सिखा पाएंगे वहीं PPA अधिक श्रमेश सिंग ने कहा कि बैटक में हर माह के अंतिम सनिवार को पुलिस थाना परेशन में बैटक का आयोजन किया जाएगा और यातियात विवस्ता को दुरुस्त बनाने के लिए महीने में एक पाल पुलिस के साथ दिन भर PPA सदस्ते काम करेंगे उन्हें कहा कि PPA सदस्तियों को मन लगा कर पुलिस के साथ काम करने के लिए टिप्ट दिये गे हैं इस अपसर पर पीपी सदस्यों को A.S.P. बलवेस सिंग ने पहचान पत्र भी बांटे बैटक में उपरधान संजीव ठाकुर्पवन कुमार महसचिव राजी पूरी कोशा आजक्ष मुनीश पूरी राजन कपिल रिबन मेहर सिंग सुभाज सोनी नानक चंद अजेपूरी अर्विन सिंग नेक राम अश्वनी चौधी भी मौजूद रहे इस शब्तों में एक निरेदन है कि हमारा जो बिहेवियर है हमारा जो आचारण है वो उच्च कोटी का हो इस स्तर का हो कि हम लोग इस मंच को इस संस्था को पिशाही पर ले जाएं